हेलो फ्रेंट्स माइनेम ही समित एड़कम टू एड़ीटेग दोस्तो स्मार्टफोन या गैजेट इंडर्स्ट्री में हमेशा एक कुछ ना कुछ नया इन्वेंशन होता ही रहता है हर साल लाँच होने वाले फ्लेक्शिप स्मार्टफोन में हमें एड़ किये हुए न्यू स्पैसिफिकेशन देखने मिलते हैं कुछ दिनों पहले ही वीवो ने अपना एक वीवो एक्स 20 प्लस स्मार्टफोन लाँच किया था जिसमें हमें डिस्प्ले के नीचे ही फिंगप्रिस सेंसर मिलता है जो कि एक न्यू टेक्नोलेजी है अब वीवो के एक न्यूस फ्लेक्शिप स्मार्टफोन के बारे में लीक न्यूस निकल किया है जिसमें स्मार्टफोन के कुछ स्पैसिफिकेशन पता चले है ये स्मार्टफोन जो अगर इसी स्पैसिफिकेशन के साथ लाँच होता है तो 2018 का ये स्मार्टफोन बेस्ट स्मार्टफोन हो सकता है ये फोन का नाम जो है वीवो एक्स प्ले 7 हो सकता है जो कि वीवो के X play 6 का एक अप्रेट वर्जन होगा और यह smartphone हो सकता है कि आपको जो है mid of the year में देखने मिल साए वीवो X play 7 smartphone के specification के बारे में बात करूँ तो यह smartphone के बारे में कुछ league news निकल किया है जिसमें बताया गया है कि यह smartphone में आपको 4K की display मिलेगी जिसमें आपको OLED पैनल दिया जाएगा जिसमें आपको screen to body ratio जो होगा वो 93% होगा यानि एकदम bezel less display मिलेगा जिसमें आपको same जो है vivo X20 plus की तरही डिस्पले के नीचे finger पी sensor भी देखने मिल जाएगा जो कि vivo के X20 plus से fast काम करेगा साथ ही इस phone की main highlight feature यह हो सकते है कि यह दुनिया का एक पहला smartphone होगा जिसमें आपको 10GB की RAM देखने मिलेगी जी है यह smartphone में आपको 10GB की RAM मिलेगा साथ ही इस smartphone जो है दो variant में launch हो सकता है जो कि यह 256GB और 512GB वाला internal storage के साथ यह smartphone में आपको dual front और rear camera देखने मिलेगा जिसमें आपको पहले से ही पता है कि vivo का camera जो है काफी बढ़िया होता है और camera में आपको 4X optical zoom भी मिल सकता है इसमें आपको Qualcomm Snapdragon 845 का flagship processor देखने मिलेगा फिदाल तो यह सभी leak news यह और यह smartphone के बारे में कुछ भी अगर leak news निकल कि आती है एक्षा news आती है तो मैं आपको जो है मेरे इस channel पर update कर दूँगा उसके लिए आप जो है मेरे channel EDT को subscribe कर सकते हैं अब दोस्तो यह smartphone के अगर मैं expected price की बात करूँ तो यह smartphone का जो price यह 35,000 से 40,000 रुपिस की बीच में हो सकता है तो दोस्तो आपकी क्या रहा है Vivo X Play 7 के बारे में जो भी आपकी रहा है मुझे comment box में जरूर बताइएगा तो दोस्तो आगर आपको यह informational वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like, share और comment करना ना भूले और ऐसे ही वीडियो के लिए मेरे channel EDT को subscribe भी कर सकते है Thank you for watching friends मेरा नाम है Amit और मिलते हैं अगले ऐसे interesting वीडियो के साथ तब तक के लिए take care and bye bye